हाय गाइस, तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे login form के बारे में कि हम कैसे एक login form बनाएंगे django का यूज करके, django पाइथन का यूज करके एक login form बनाएंगे। तो चलिए आज के इस वीडियो में यही देखने वाले हैं, जो कि आप यहाँ से देख सकते हैं कि जैसे कोई भी मान लेते हैं कि हमारे पास एक एडमिन है, login करना चाहता है, एडमिन एडमिन अगर login करेगा, login करता है तो यदि सक्सेस login होगा तो हमें होम पेज पर रीडायरेक्ट कर देगा। देखिए कुछ इस तरह से login सक्सेस हुआ तो ये हमें होम पेज पर रीडायरेक्ट कर देगी कर देगा। तो इस वीडियो में हम लोग यही देखेंगे कि हम कैसे एक login form बनाएंगे, उसके बाद django और पाइथन का यूज करके एक बेसिक सा एकदम django और पाइथन का यूज करके एकदम इन सिंपल भाषा में देखेंगे कि हम कैसे इसका यूज करते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं कि यदि कोई login है तो इसका यूजर नेम यहाँ देखेगा और यहाँ पर लॉग आउट करके एक उसको एक ऑप्शन मिलेगा। यदि वह login नहीं है, ठीक है, यदि मान लेते हैं कि वह login नहीं है तो यहाँ से रिमूव करके आपको दिखा देते हैं थोड़ा सेशन को कि लॉग आउट। यदि वह login नहीं है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको दिखेगा क्या चीज़, login एंड Sign Up का बटन। यदि कोई login है तो उसको दिखेगा कुछ इस तरह से एडमिन एडमिन। यहाँ पर जैसा ही login होगा तो इसको दिखेगा एडमिन एंड लॉग आउट, मतलब ये दोनों वहाँ पर नहीं दिखेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये हमारे पहले का ही प्रोजेक्ट है जिसका नाम है sign up. Sign up form बनाए थे, एक पहले का प्रोजेक्ट था। यदि आप उसको देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, आप वहां से देख सकते हैं। इसी प्रोजेक्ट का इस्तेमाल करेंगे, इसी प्रोजेक्ट के अंदर हम यहाँ पर जैसे हम Sign Up बनाए थे उसी के अंदर हम login को इंक्लूड करेंगे। और तो यदि आप उसका प्रोजेक्ट का पूरा सेटअप देखना चाहते हैं कि हम कैसे सेटअप किए थे अपने प्रोजेक्ट को, अब उसके बाद कैसे कौन से जैसे बूटस्ट्रैप को कैसे ऐड किए थे, अब बूटस्ट्रैप का कैसे यूज किए थे, वहाँ पर क्या क्या चीज़ यूज किए हैं, यदि आप Sign Up का भी वीडियो देखना चाहते हैं तो वहाँ पर वहाँ से आप जा कर के देख सकते हैं। तो चलिए हम आज के इस वीडियो में देखेंगे कि हम कैसे login को, मतलब login पेज को हम यहाँ पर इनेबल करते हैं। तो चलिए सबसे पहले अपने प्रोजेक्ट के अंदर तो चलते हैं आगे हमारे प्रोजेक्ट में। यहाँ पर सबसे पहले क्या करेंगे कि हमें हमारे पास एक वर्चुअल इन्वायरमेंट क्रिएट है, हम इसको सबसे पहले एक्टिवेट करते हैं। तो इसको हम एक्टिवेट करते हैं जिसका नाम है D U C E N V. आप यहाँ पर जो देख सकते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं ये मेरा इन्वायरमेंट है क्रिएट इसी जगह पर, उसके अंदर स्क्रिप्ट और इसको हम एक्टिवेट कर देते हैं। एक्टिव हम एक्टिवेट किए, ये हमारा एक्टिवेट हो गया। आपको प्रोजेक्ट को थोड़ा रन करके दिखाते हैं। ये हमारा वर्चुअल इन्वायरमेंट एक्टिवेट हो गया। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं कि इसके अंदर हम python manage dot P Y run server run server करते हैं तो हमारा ये सर्वर चल पड़ेगा। तो यहाँ से ये हमारा ये सर्वर चल गया। तो ये आपको कुछ इस तरह से शो करेगा हमारा वेब पेज। इसके अंदर हम यूज कर रहे हैं बूटस्ट्रैप फाइव का और बैकएंड में यूज कर रहे हैं PYTHON DJANGO का, ठीक है। तो यहाँ पर Sign Up form जो कि आप देखना चाहते हैं उस वीडियो को, तो यहाँ पर देख सकते हैं प्रॉपर इस तरह से है। यदि अब यहाँ पर हम क्या करेंगे कि login का login का अभी यूआरएल एक्टिव नहीं है, इसको हम एक्टिव करेंगे और फिर पूरा हम जैसे यूज करेंगे कि कैसे हम इसको login करेंगे अपने साइट के अंदर। तो चलिए शुरू करते हैं अपने कोड के अंदर। सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक व्यू बनाते हैं।
आते हैं व्यू के अंदर, यहाँ पर बनाते हैं क्लास, लिखते हैं login view, या तो लिख देते हैं माई। आप यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं अपना, थोड़ा क्लास क्लास बेस्ड है, थंब login login view, ठीक है। और फिर हम व्यू का यूज करते हैं, व्यू का यूज किए, इसके अंदर इसके अंदर डीएफ हम गेट मेथड को कॉल यहाँ पर करते हैं। तो इस ये दो पैरामीटर लेता है, सेल्फ और रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट, और इसके अंदर एक टेम्पलेट पास करेंगे, रिटर्न करें करवाएंगे, रिटर्न रेंडर, रेंडर करवाते हैं रिक्वेस्ट, और इसमें एक आएगा जो कि टेम्पलेट का नाम, जो कि है कोर के अंदर जो है टेम्पलेट, टेम्पलेट में यहाँ एक बनाएंगे कोर, यहाँ पर कोर के अंदर login dot H T M L save किए। अब यहाँ पर कोई login dot H T M L का एच टी एम एल फाइल का बना हुआ है नहीं, तो हम सबसे पहले यहाँ पर क्या करेंगे, एक बनाएंगे login dot H T M L. Login dot H T M L किए तो हमें मेरा ये पेज बन गया। अब इसका एक यू आर एल बनाते हैं, तो यू आर एल के अंदर जाएंगे, इसी के अंदर एक यू आर एल फाइल है, यहाँ पर हम इसको करते हैं इंक्लूड। इसका हम पाथ वन पाथ में लिखेंगे लॉगिन, ठीक है। आप जो यू आर एल देना चाहते हैं दे सकते हैं, हम यहाँ पर लिखते हैं लॉगिन। और जो यहाँ पर देख सकते हैं व्यू के अंदर से जितना व्यू के अंदर क्लास फंक्शन होगा सबको यहाँ पर हम कॉल कर लिए, यहाँ पर क्या किया है इंक्लूड कर चुके हैं, यहाँ पर इंपोर्ट कर चुके हैं। तो इसको इंपोर्ट कर लिए हैं, तो यहाँ पर से हम इजीली इसको माई, इसका नाम क्या था, था my login view dot as a view, इसको हम क्या किए एक व्यू है इसलिए डॉट एज अ व्यू इसको हम किए। इसका नाम दे देते हैं हम name is equal to login, ठीक है, name is equal to login. अब इसका यू आर एल भी बन गया। यदि कोई भी इस पर अब आएगा, लॉगिन पर हिट करेगा तो उसके अंदर ये व्यू चलेगा, ये व्यू चलेगा। अगर गेट मेथड है तो ये व्यू चलेगा और ये उसको ये पेज रेंडर करेगा, ठीक है, ये पेज उसको रेंडर करेगा जब वह ये यू आर एल हिट होगा तब। तो चलिए हम करके देखते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं, नेव बार के अंदर जो नेव बार एक पेज है, तो यहाँ पर हम बनाए थे क्या है एक, इसको हम यू आर एल को यहाँ पर सेट करते हैं। तो यू आर एल के जगह पर जो है नेम, वहाँ पर जो नेम डिफाइन किए तो नेम उसको लॉगिन यहाँ पर सिर्फ लिख दीजिए, वो यू आर एल ले लेगा। तो चलिए हम अपने प्रोजेक्ट के अंदर और इस पेज को ज़रा रिफ्रेश करते हैं। रिफ्रेश किए तो अब यहाँ पर लॉगिन करते हैं, तो ये देखिए लॉगिन ये पेज हमारा चल पड़ा, लेकिन यहाँ पर आपको कुछ अभी दिखाई नहीं दे रहा है। यहाँ पर अगर दिखाई नहीं दे रहा है तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसके अंदर जाएंगे तो हमारे पास एक बेस टेम्पलेट बना हुआ है। यदि आप पिछले बार वीडियो को देखे होंगे तो आपको पता होगा कि हम एक बेस टेम्पलेट बनाए थे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या क्या है। अगर नहीं भी देखे तो यहाँ पर देखिए बेस टेम्पलेट में क्या क्या है। एक टाइटल है, यहाँ पर एक ब्लॉक बना हुआ, आप यहाँ से टाइटल को देख सकते हैं। यहाँ पर इंक्लूड किया हुआ है किसको, नेव बार को, नेव बार इंक्लूड है। और यहाँ पर एक मेन कंटेंट है ब्लॉक बना हुआ, और एक ब्लॉक बना हुआ है माई स्क्रिप्ट के नाम से। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इसको हम एक्सटेंड करेंगे लॉगिन पेज के अंदर। एक्सटेंड कर, करते हैं, कोर के अंदर है, टेम्पलेट के अंदर जाकर के कोर के अंदर है क्या चीज़, base dot H T M L. तो अगर base dot H T M L करते हैं तो ये क्या करेगा, आप देखिए पेज को क्या करते हैं रिफ्रेश। जैसे ही रिफ्रेश करेंगे तो बेस टेम्पलेट के अंदर जो भी था ये क्या चला आया। बेस टेम्पलेट के अंदर जो भी था उसको यह एक्सटेंड कर लिया इसमें। अब इसके अंदर टाइटल देते हैं, तो ब्लॉक को लिखेंगे यहाँ पे, तो ब्लॉक टाइटल, टाइटल लिखे, यहाँ पर से लिख करके हम लिखते हैं, यहाँ पर लिखते हैं टाइटल में Login Login लिख दिए। आप यहाँ पर देखिए लॉगिन आ गया। अब हम बनाते हैं यहाँ पे, यहाँ पर लिखते हैं मेन कंटेंट। एक ब्लॉक बना हमारे पास है जो कि बेस टेम्पलेट के अंदर है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसी को हम कॉपी कर लेते हैं, यहीं से कॉपी और यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। पेस्ट करके अब यहाँ पर बनाते हैं अपना मेन कंटेंट इसके अंदर जो होगा। तो इसके अंदर एक बनाते हैं सेक्शन, सेक्शन इसका सेक्शन का क्लास दे देते हैं कंटेनर, ठीक है, कंटेनर दे दिए। अब उसके अंदर एक डिव बनाते हैं, डिव रॉ। अब इसके अंदर फिर बनाते हैं div col M D five, five कर दिए। अब इसको यहाँ पर लिखते हैं, इसके अंदर यहाँ पे एच थ्री के अंदर login form, सिंपल सा लिख देते हैं login form. आपको देखिए कुछ इस तरह से अभी शो करेगा। तो लगता है कुछ ये इसका क्या करना पड़ेगा कि इसका जो टेक्स्ट कलर है इसको चेंज करना पड़ेगा, तभी वो हमें दिखाई देगा। तो यहाँ पर इसके अंदर क्लास लगाएंगे जो कि बूटस्ट्रैप का क्लास है, टेक्स्ट टेक्स्ट वाइट कर देते हैं। तो आपको कुछ वाइट यहाँ पर ये नजर आएगा। रिफ्रेश कीजिए, देखिए दिख रहा है। तब इस ये ऊपर से कुछ ज़रा चिपक के आ रहा है, तो हम कुछ चाहते क्या है कि कुछ नीचे दिखाई दे, और ये जो यहाँ पर आपको दिखाते हैं। तो चलिए हम आपको सबसे पहले देखते हैं कि इसको मार्जिन पैडिंग करते हैं। आप यहाँ पर से इसको रहने देते हैं, करिए। चलिए यहाँ पर देते हैं मार्जिन टॉप से फाइव कर देते हैं, एम टी फाइव, ये बूटस्ट्रैप का क्लास है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा मार्जिन फाइव हो जाएगा, मार्जिन कुछ ले लिया ऊपर से, फाइव हो गया, इतना यहाँ से यहाँ तक का मार्जिन हो गया। अब यहाँ पर एक देखिएगा, सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर इसके अंदर हम दे देते हैं एक बॉर्डर दे देते हैं, आपको दिखाते हैं कुछ। देखिए सेव करते हैं तो ये जो यहाँ पर देखिए, ये जो यहाँ से यहाँ तक का ये डिव है, ये हम यहाँ पर से यहाँ तक का ये डिव है, ये हम चाहते क्या है कि ये जो डिव है हमें अलाइनमेंट सेंटर यहाँ पर एकदम बीचों बीच में हमको दिखाई दे, ठीक है, यहाँ पर यहाँ पर दिखाई दे, तो ऐसा हम चाहते हैं। लेकिन ये जो चिपक के भी यहाँ से आ रहा है वो नहीं होना चाहिए। हमारे पास एक ही है, तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, रो के अंदर जाएंगे, हमारे पास एक बूटस्ट्रैप में क्लास है जस्टिफाइड कंटेंट अराउंड, ठीक है, जस्टिफाइड कंटेंट अराउंड करेंगे तो हमें यह यहाँ ला करके छोड़ देगा। तो अब ये इसको हम क्या करते हैं, हटा देते हैं। ये जो बॉर्डर है इसको बॉर्डर को हम हटा देते हैं, बॉर्डर हम नहीं रखेंगे। तो इसको हम सेव करते हैं, आपको दिखाते हैं यहाँ पर से। अब चलिए यह तो आ गया। अब इसके नीचे हम एक फॉर्म बनाएंगे, तो फॉर्म बनाएंगे तो एक और इसके अंदर रो बनाएंगे जिसका नाम रहेगा डिव रो। इसके अंदर हम अपना फॉर्म को लिखेंगे, तो यहाँ पर लिख देते हैं अभी फॉर्म को, फॉर्म के अंदर अभी तो फॉर्म बनाए नहीं है, तो फॉर्म हम फॉर्म का यूज करेंगे किसके लिए, जो login form को बनाएंगे हम बनाए, बनाएंगे authentication form का यूज करके, authentication form का यूज करके बनाएंगे, अपना फॉर्म बनाएंगे। तो यहाँ पर हमको बस सिर्फ ऐसे ही कुछ टेक्स्ट लिख के दिखा देते हैं कि कुछ वहाँ पर दिखाई दे, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पर ऐसा ही कर रहे हैं, तो आपको कुछ इस तरह से यह शो कर रहा है। लेकिन हम चाहते क्या है, यहाँ पर देखिए कुछ इतना बड़ा आ रहा है, लेकिन हम चाहते हैं यहाँ पर जो इतना बड़ा आ गया है रो के अंदर नहीं, एक डिव इसके अंदर भी बनाते हैं, div col M D five, ठीक है, कॉल एम डी फाइव किए। अब इसके अंदर हम क्या करते हैं, कुछ टेक्स्ट को लिख देंगे, अगर नई टेक्स्ट भी लिखिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। और ये भी जस्टिफाई क्या करेगा, कंटेंट क्या कर देते हैं इसके अंदर अराउंड कर देते हैं, तो वो जहाँ से ये दिख रहा है वहीं से वो भी दिखेगा। देखिए चलिए ये पूरा बराबर हो गया। अब इसको हम करते हैं, यहाँ पर एक फॉर्म लाना चाहते हैं, तो सबसे पहले हम फॉर्म क्रिएट करेंगे जो कि हमें django देता है बना बनाया। तो चलिए सबसे पहले हम बेस टेम्पलेट को यहाँ से हटा देते हैं, नेवबार का भी कोई यूज नहीं तो इसको भी हटा देते हैं, यूआरएल को रहने देते हैं, कभी काम पड़ेगा तो ऐसे काम तो अभी नहीं पड़ेगा। तो चलिए व्यू के अंदर आते हैं, फॉर्म के एक form dot P Y file है, इसी के अंदर हम बनाएंगे। तो हमें जो देता है django authentication form, वो देता है django के अंदर, कॉन्ट्रिब के अंदर, ऑथ के अंदर, फॉर्म के अंदर, यहीं पर शायद होगा authentication form, ठीक है। authentication form का इसको हम इसी का हम यूज करेंगे, इसी के अंदर इन, इसी को इनहेरिट करके बनाएंगे हम एक अपना authentication form बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसको थोड़ा सा कर देते हैं। अब उसके बाद हम क्लास बनाते हैं माई, यहाँ पर लिखते हैं माई login form. आप यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं, आप दे सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर लिखा है माई login form. हम इस किसका यूज करेंगे, authentication form का यूज करेंगे। आप देख सकते हैं ऑथेंटिकेशन के अंदर आपको दिखाते हैं, ये जो हमें django बना के देता है, यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर से आप देख सकते हैं django के अंदर, कंट्री के अंदर, आर्ट के अंदर, फॉर्म के अंदर authentication form है। ये हमारे पास इसके अंदर दो फील्ड है, क्या है, यूजर नेम और पासवर्ड है, यूजर नेम एंड पासवर्ड है। हम इसी को कॉपी कर लेते हैं, ठीक है, इसी का हम कॉपी करके और वो जो हम अपना इसमें हम सी एस एस कुछ लगाएंगे, हम इसको कॉपी पेस्ट कर दिए हैं और इसको थोड़ा सा इंडेंट, चलिए अब यहाँ पर कहता है यूजर, यूजर क्रिएशन क्या कहता है, यूजर नेम फील्ड यहाँ पर इंक्लूड नहीं है, तो इसको हम सबसे पहले यूजर नेम फील्ड भी हम इसको इसी के अंदर मिल जाएगा, यूजर, यूजर नेम फील्ड है, इसको भी इंपोर्ट कर लेते हैं। यूजर नेम फील्ड को भी इंपोर्ट कर लिए। यहाँ पर ये हमें कर रहा है लेबल को, लेबल को हम चलिए हम लेबल को यहाँ, अब यहाँ पर थोड़ा सा एरर आ रहा है, क्या कहता है नेम जो इस तरह से आ रहा है इज़ नॉट डिफाइंड, यहाँ पर डिफाइंड नहीं है, तो करते हैं इसको हटाते हैं, लेबल रहने देते हैं, इसको सबको इंपोर्ट नहीं करते हैं, इसको हम लेबल को कर देते हैं कुछ इस तरह से, लेबल हो गया, और ये रहने देते हैं, विजिट रहने देते, ऑटो कंप्लीट क्या है, ऑटो कंप्लीट करंट पासवर्ड। अब इसके अंदर हम अपना क्लास लगाना चाहते हैं, विजिट तो सेट है, ये टेक्स्ट इनपुट लेगा। अब इसको हम कर दे करते हैं क्या, इसको इस फॉर्म को हटा देते हैं। अब इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, अपना कुछ क्लास लगाएंगे। एट्रीब्यूट्स के अंदर आइए, अब यहाँ पर लगाएंगे अपने क्या है, बूट स्ट्रैप का क्लास लगाएंगे। बूट स्ट्रैप का क्लास है तो क्या क्लास को लिखना है, और क्लास के अंदर अब मेरा है एक क्या है, एक form कंट्रोल, form control लिखेंगे तो ये हमारे बूट स्ट्रैप का क्लास है जो कि बूट स्ट्रैप वहाँ पर आएगा। अब यदि आप और कुछ देना चाहते हैं क्लासेस है तो आप यहाँ से आप दे सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। अब यहाँ पर भी हम लगाए, लगाएंगे ये पासवर्ड के अंदर भी अपना एक लगाएंगे, तो यहाँ पर लिखते हैं क्लास, क्लास के अंदर लिखिए। अब यहाँ पर आकर के आप लिखिएगा form कंट्रोल, यहाँ पर अपना क्लास लगा दिए। अब ये मेरा फॉर्म बन के तैयार हो गया। तो ये हम फॉर्म बनाए किसका दे करके, देखिए authentication form का यूज करके माई login form बनाए हैं। अब इसका यूज करेंगे हम यहाँ पर, देखिए login form है, अब login form का यूज करेंगे इसके अंदर, तो यहाँ पर लिखेंगे माई, चाहे एफ एम, एफ एम ही लिख देते हैं, सिर्फ एफ एम लिखे। अब यहाँ पर लिखते हैं माई login view नहीं, माई login form. तो यहाँ पर देखिएगा कि फॉर्म के अंदर से हम लोग जितने भी क्लासेस या क्लासेस होगा या तो फंक्शन होगा, यहाँ पर सभी को हम क्या किए हैं, इन इंपोर्ट कर ले यहीं पे, यहीं स्टार लगा दिए, मतलब उसके अंदर जितना भी है सबको इंपोर्ट कर लो, मतलब सबको हम यहाँ पर इंपोर्ट कर लिए हैं। यहाँ पर यहाँ क्या करेंगे, एक फॉर्म को यहाँ पर हम क्या किए, कॉल कर लिए, यहाँ पर फॉर्म आ गया मेरा, ठीक है। अब इस फॉर्म को हम क्या करते हैं कि हम अपने टेम्पलेट के अंदर रेंडर करवाते हैं टेम्पलेट के साथ ही। तो यहाँ पर हम लिखते हैं फॉर्म, ठीक है, फॉर्म के अंदर अब जो मेरा फॉर्म बना है, अब फॉर्म को क्या कीजिए, यहाँ से रेंडर करवा दीजिए। अब ये मेरा फॉर्म क्या हो जाएगा, कॉन्टेक्स्ट के जरिए चला जाएगा इसी के साथ, ठीक है। अब यहाँ पर ये चला गया। अब यहाँ पर क्या करते हैं, जब पेज को रिफ्रेश करते हैं तो कहिएगा कि यहाँ पर जब रेंडर वहाँ से कर ही दिए हैं तो यहाँ पर क्यों नहीं दिखाई दे रहा है, तो अब दिखाई देगा जब इसको आप कॉल कीजिएगा तब। यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर करते हैं, अब यहाँ पर जो बना रहे थे हम, अब इसको हटाते हैं। अब वहाँ पर जो आपको पता होगा कि हम किस तरह से करते हैं, तो हम वहाँ, हम लोग के पास है फॉर्म, वहाँ पर जो कीवर्ड दिए थे, की दिए थे वहाँ पे, उसी को हम यहाँ पे यूज करना है। तो यहाँ पर फॉर्म लिखिएगा तो आपको फॉर्म दिखाई देगा। देखिए दिखाई दे रहा है कुछ इस तरह से। आपको दिखा देते हैं कि यहाँ जो हम लोग जो बूटस्ट्रैप का क्लास दिखा लगाए थे वो आपको दे, दे रहा है या नहीं दे रहा है। आप यहाँ से देख सकते हैं फॉर्म नहीं, यहाँ पर कुछ आपको जूम कर देते हैं। तो यहाँ हम लोग क्या किए थे, देखिए यहाँ पे यूज़र नेम, यूज़र नेम के साथ इनपुट के अंदर देखिए इनपुट क्लास के अंदर होम कंट्रोल दिख रहा है, दिख रहा है ना। ऑटो फोकस ऑन था तो ऑटो फोकस ऑन कर दिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे करंट पासवर्ड, इसके अंदर भी देखिए हम लोग क्लास लगाए थे, हम लोग क्लास लगाए थे फॉर्म कंट्रोल का, फॉर्म कंट्रोल यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब चाहते क्या है कुछ थोड़ा सा यहाँ पर जो ये फॉर्म है, फॉर्म हम लोग को ठीक दिखाई नहीं दे रहा है, इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड चेंज करते हैं और क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा अच्छा लुक देते हैं। तो आप, आप इसके अंदर आइए, आप फॉर्म को सबसे पहले फॉर्म के अंदर लिखिए, फॉर्म आपको लिखना पड़ेगा, आपको फॉर्म बनाइए पोस्ट मेथड का यूज करके, फॉर्म के अंदर जाइए। अब इसके अंदर बनाते हैं एक फॉर्म, फॉर लूप लगाते हैं, क्योंकि फॉर लूप लगाएंगे तभी हमें अच्छा से कंट्रोल मिलेगा, जो एरर होगा अच्छे से दिखाई देगा। तो अब इसके अंदर फॉर्म के अंदर है, फॉर्म के लिखेंगे यहाँ पर। अब उसके बाद एक से फॉर लूप को क्या करेंगे, अच्छे से यूज करेंगे यहाँ पर। तो करेंगे यहाँ पर सबसे पहले एफ एम के अंदर, एफ एम के, एफ एम, एफ एम के अंदर क्या है, सबसे पहले लेवल टैग को करते हैं, डिस्प्ले कराते हैं। तो यहाँ पर लिखना पड़ेगा लेवल टैग। लेवल टैग लिखिएगा तो जितना भी उसका लेवल टैग होगा आपको सब दिखाई देगा। देखिए यहाँ पर सिर्फ लेवल टैग दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर लेवल टैग यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा इसका जो टेक्स्ट है ब्लैक है तो आपको नहीं दिख रहा होगा, इसको आप यहाँ पर देख सकते हैं यूजर ने, यूजर नेम और पासवर्ड आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है।
अब देखिए यहाँ पर तो दिखाई दिया क्या क्या चीज़, सिर्फ लेवल दिखाई दिया। अब चाहते हैं जो उसका फील्ड है वो फील्ड भी दिखाई दे, सिर्फ एफ एम लिख दीजिए, अब उसका फील्ड भी देख सकते हैं। उसके अंदर जो इनपुट फील्ड होगा आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर कर दिए, यहाँ पर भी दिखाई दे रहा है। अब चाहते क्या है कि ये थोड़ा सा लुक अच्छा, मतलब ठीक अभी नहीं दिख रहा है, तो इसके अंदर क्या करते हैं, अब फॉर्म के अंदर जाइए, इसके अंदर हम क्लास लगा देते हैं, इसका हम बीजी कलर कर देते हैं जो कि है बूट स्ट्रैप का ही क्लास है, बीजी वाइट कर देंगे तो देखिए क्या होगा, इसका बैकग्राउंड कलर वाइट हो जाएगा। हो गया ना। अभी अब ये थोड़ा सा ऊपर ज़्यादा चिपक के आ रहा है, तो हम इसको चाहते क्या हैं कि जो ऊपर जो चिपक के आ रहा है थोड़ा सा नीचे दिखाई दे। इसमें कुछ मार्जिन पैडिंग कर देते हैं, मार्जिन टॉप कर देते हैं, मार्जिन वाई कर देते हैं थ्री, थ्री करते हैं तो कुछ शायद देखिए ठीक से दिखाई दे, हाँ ठीक दिखाई दे रहा है। अब और क्या है कि इसके अंदर पैडिंग भी दे देते हैं, पैडिंग मतलब अंदर से पी चारों साइड से दे देते, पैडिंग टू कर देते हैं, तो कुछ आपको देखिए अंदर से भी मार्जिन हो गया हल्का हल्का, लेकिन और थोड़ा कुछ ज़्यादा कर देते हैं। पी थ्री चारों चारों साइड से ये पैडिंग ले लेगा, ले लिया ना। अब चाहते क्या, ये जो देख रहा है थोड़ा सा ये इसका जो बॉय यहाँ पर ये कॉर्नर है थोड़ा सा राउंडेड करके दिखाई दे कुछ, तभी वह ठीक लगेगा। तो इसको कर देते हैं राउंडेड, राउंडेड कर देंगे, देखिए क्या होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़ा सा जैसे ही रिफ्रेश करेंगे तो कुछ थोड़ा सा अब अच्छा लुक ले रहा है। तो अब इसके अंदर बनाते हैं कि ये तो हो गया यूजर नेम का, यूजर नेम और ये पासवर्ड फील्ड हो गया। अब एक बनाते हैं लॉगिन, मतलब एक बटन बनाते हैं। तो अब फॉर लूप से बाहर आइए, इनपुट के अंदर एक इनपुट टाइप बनाएंगे किसका, जिसका नाम होगा सबमिट। इनपुट यहाँ पर सबमिट, सबमिट नहीं सबमिट यहाँ पर लिख देते हैं सबमिट, सबमिट इसका वैल्यू भी दे देते हैं लॉगिन। लॉगिन करेंगे तो आपको एक थोड़ा बटन दिखाई देगा कुछ इस तरह से। अब देखिए यहाँ पर से लॉगिन बटन आपको दिखाई देगा। तब बूट स्ट्रैप का यूज करके एक अच्छा सा लॉगिन बटन बनाते हैं। देखिए कैसे लॉगिन एकदम एक बस छोटा सा एक दो क्लास लिखिए, आपका लॉगिन बटन बन के इस यहाँ पर सिर्फ button B T N primary, B T N primary करेंगे, बस एक मस्त जैसा देखिए बन गया ना लॉगिन। अब इसमें थोड़ा सा चिपक के आ रहा है तो थोड़ा इसमें मार्जिन दे देते हैं M T two, M T two किए तो मार्जिन टॉप से टू ले लेगा। चलिए बस एक लॉगिन फॉर्म मेरा बन के तैयार हो गया। अब लॉगिन फॉर्म मेरा बन के तैयार हो गया। अब इसमें हम क्या करेंगे, यूज करेंगे बैकएंड में django का। तो django के अंदर हमारे पास है सबसे पहले इसके अंदर जो डेटा है उसको जो डेटा कोई भी यूजर इनपुट करेगा, जैसे कि यहाँ पर से मान लीजिए कोई भी कर रहा है, जैसे ही सबमिट करेगा तो कहता है C R S token forbidden. सबसे पहले सी आर एस टोकन, क्योंकि पोस्ट मेथड है तो आपको देना पड़ेगा C R S F token, यहाँ पर लिखना पड़ेगा तभी जाएगा, फॉर्म वैलिडेट होगा। चलिए तो यहाँ पर करते हैं तो जैसे अब कोई भी डेटा जा रहा है, जैसे ही सबमिट करते हैं तो this page is not working. यहाँ पर देखते हैं टर्मिनल में क्या आ रहा है। टर्मिनल में कह रहा है कि method is method not allowed, method not allowed, जो मेथड यहाँ पर कॉल कर रहे हैं ये नॉट अलाउड है। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पर पोस्ट मेथड नहीं अलाउड है। तो पोस्ट मेथड नहीं अलाउड है क्यों? क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने सिर्फ गेट मेथड के लिए ही हमने किया था। अब यहाँ पर सबसे पहले करेंगे पोस्ट मेथड के लिए। तो यहाँ पर अब हमारे पास इसी के अंदर है पोस्ट, सिर्फ लिखिए पोस्ट मेथड जो आएगा वहाँ पर हैंडल उसको वो करेगा। तो यहाँ पर लिखना है रिक्वेस्ट, सेल्फ एंड रिक्वेस्ट, यहाँ पर दो पैरामीटर आपको देना है। अब यहाँ से सबसे पहले क्या कीजिए कि जो फॉर्म के अंदर डेटा आ रहा है उसको कैप्चर कीजिए। तो जो फॉर्म के अंदर माई form login form के अंदर जो डेटा आ रहा है तो इसको या आप authentication form के जरिए आप ले रहे हैं तो आपको लिखना पड़ेगा यहाँ पर रिक्वेस्ट, ठीक है, और उसके बाद डेटा के is equal to request dot यहाँ पर पोस्ट लिखिए। अब इसके अंदर जो भी डेटा है वह एफएम के अंदर आ जाएगा। अब इसको चेक कीजिए कि एफएम, अब सबसे पहले इसके बाद चेक कीजिए कि FM, if FM is valid, check कीजिए कि या ये जो डेटा आ रहा है वो वैलिड है या नहीं है। यदि वैलिड है तो पास कर दो भाई, इसमें के अंदर कोड लिखेंगे। अगर नहीं है तो एल्स के अंदर आप उसके बाद क्या करो कि उसको जो एफएम के अंदर था रिटर्न कर दो, रिटर्न रेंडर, उसी चीज़ को रेंडर करवा दो कि रिक्वेस्ट यहाँ पर लिखना पड़ेगा रिक्वेस्ट, और जो डेटा हम लोग पहले से यहाँ से कोर के अंदर लॉगिन के डॉट एच टी एम एल को पास करवा देते हैं। और एफ एम के अंदर जो डेटा था पहले जो एफ एम यहाँ पर स्टोर किए हैं उसके अंदर जो डेटा है वह तो जाएगा ही, और यह एरर मैसेज के साथ उसको भेज दो। तो यहाँ पर कॉन्टेक्स्ट के बनाते हैं, यहाँ पर लिखते हैं फॉर्म, ठीक है, फॉर्म लिखे और इसके अंदर एफ एम, यहाँ पर जाएगा क्या चीज़, एरर के साथ जाएगा, ठीक है, यहाँ पर एरर के साथ जाएगा। अब यहाँ पर हम लोग जो बनाए थे लॉगिन, हम यहाँ पर एरर तो शो करवाए नहीं, तो यहाँ पर भी लिख देते हैं कि एक स्मॉल टैग बनाते हैं, स्मॉल टैग के अंदर बना देते हैं यहाँ पे क्या चीज़, एफ यहाँ पर शो करवाते हैं एफ एम डॉट एरर्स, ठीक है, यहाँ पर लिखेंगे एफ एम डॉट एरर्स या आ जाएगा पूरा एरर, उसका जो जो भी एरर आएगा मैसेज यहाँ पर। यहाँ पर क्लास ले देते हैं तो क्लास का नाम लिखना पड़ेगा, यहाँ पर दे देते हैं जो दिखाएगा हमें वह डेंजर कलर का, तो टेक्स्ट डेंजर कलर का हमें दिखाई देना पड़ेगा, देना चाहिए। तो टेक्स्ट डेंजर लिख देते हैं, मतलब रेड कलर के हमें टेक्स्ट डेंजर, टेक्स्ट डेंजर लिख दिए तो हमें टेक्स्ट में डेंजर दिखाई देगा। अब व्यू के अंदर आइए, ये अगर वो अगर वह फॉर्म वैलिड नहीं है तो हमें वह एरर के साथ हमें वहाँ पे शो करेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम पास लिखे थे, अब अगर फॉर्म वैलिड है मतलब फॉर्म का जो डेटा आ रहा है सबसे कुछ ठीक ठाक है, तो क्या करेंगे इसके अंदर से हम क्या करेंगे कि हम यूजर नेम निकालेंगे। तो यूजर नेम इजकल टू क्या करेंगे, सबसे पहले इसके अंदर से एफ एम डॉट एफ एम के अंदर से क्लीन डेटा, ठीक है, क्लीन डेटा निकालेंगे जिसका होगा नाम यूज़र नेम। जहाँ पर यूज़र नेम होगा उससे उससे क्लीन करके डेटा को हम निकाल लेंगे। तो पासवर्ड हम लोग के पास एक रहेगा, तो F M dot clean data करेंगे और यहाँ से हम पासवर्ड को ले लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आ गया हमारे पास user name and password, user name password आ गया। उसके बाद देखते हैं क्या क्या करना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले देखते हैं कि सबसे पहले देखते हैं कि हमें यूज़र नेम पासवर्ड मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। तो प्रिंट करो, प्रिंट करो क्या चीज़, यूज़र नेम और पासवर्ड को, ठीक है, यूज़र नेम एंड पासवर्ड को। अगर सब कुछ सही है तो हमें वह दिखाई देगा। तो चलिए यहाँ पर से आते हैं और कहते हैं यहाँ पे एडमिन एडमिन। अब कहता है कि लिस्ट मस्ट, कहीं तो कुछ एरर आ गया है और यहाँ पे एरर आया है। चलिए देखते हैं क्या है टर्मिनल में, पहले देख लेते हैं। ये एरर हमें इसीलिए आ रहा था कि यहाँ पर देखिए क्या है कि हमें लिखना था क्लीन डेटा, लेकिन हमें यहाँ पर लिख दिए चेंज, क्या है चेंज डेटा। तो क्लीन डेटा हमें लिखना पड़ेगा यहाँ पे। तो यहाँ पर लिखिए क्लीन डेटा और यहाँ पे हमें भी लिखना पड़ेगा क्लीन डेटा। अब देखिए करके क्या आता है या नहीं आ रहा। तो इसको हम सेव करते हैं। सेव करके आइए इसको फिर से हम रिफ्रेश करते हैं और यहाँ पर लिखते हैं एडमिन एडमिन और करते हैं। तो अब करते हैं, जैसे ही करते हैं तो यहाँ पर कहता है कि यहाँ पर एच टी टी पी रिस्पॉन्स नहीं दे रहा है, मतलब यहाँ पर कुछ, यहाँ पर तो आया है उसको एच टी टी पी रिस्पॉन्स नहीं है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, एच टी टी पी रिस्पॉन्स नहीं दिया है तो हम उसको हैंडल कर लेंगे। तो हम लोग ने अभी एडमिन एडमिन देखिए यहाँ पर से हम लोग ने इनपुट के अंदर से लिखा क्या एडमिन एडमिन। तो यहाँ पर आप देखिए एडमिन एडमिन आ रहा है यूजर नेम और पासवर्ड के अंदर, मतलब यहाँ पर से यूजर नेम एंड पासवर्ड आ गया। अब यहाँ पर यूजर नेम पासवर्ड आ गया तो आराम से इसको हम लॉग इन करवा सकते हैं।
तो लॉगिन करवाने के लिए लॉगिन करवाने के लिए हमारे पास है, यहाँ पर देख लीजिए क्या है, ऑथेंटिकेट। सबसे पहले ऑथेंटिकेट करेंगे कि जो यूजर नेम एंड पासवर्ड है, जो यूजर नेम एंड पासवर्ड है हमारे टेबल के अंदर वह यूजर एग्जिस्ट करता है या नहीं करता है। देखिए यहाँ से यह यूजर को हम सबसे पहले ऑथेंटिकेट करेंगे। ऑथेंटिकेट करेंगे कि हमारे टेबल के अंदर जहाँ पर हम यूजर का इंफॉर्मेशन रखे हुए हैं तो वहाँ पर वह यूजर है या नहीं है, रजिस्टर्ड है या नहीं है। यदि रजिस्टर्ड है तो उसको हम लॉगिन करवाएंगे, नहीं तो बोलेंगे एक एरर दे देंगे कि कि आप लॉगिन नहीं कर सकते हैं। मतलब कि वह जो कि अगर पासवर्ड या यूजर आईडी पासवर्ड दोनों में से कुछ भी एक गलत होगा तो वह मतलब लॉगिन नहीं होगा। सब लोग उसको प्रॉपर देना पड़ेगा कि उसका लॉगिन मतलब यूजर नेम क्या है और उसका पासवर्ड क्या है। यदि वह लॉगिन पासवर्ड करता है तो उसको एक जैसे ही वह लॉगिन मतलब वह मिलता है तो वह कुछ रिटर्न करेगा। तो सबसे पहले क्या करेंगे, चेक करेंगे कि यह जो आ रहा है यो यूजर मतलब ऑथेंटिकेट्स करके वो जो जो रिटर्न किया उसके अंदर नन तो नहीं है। यदि नन है तो उसको लॉगिन नहीं करवाएंगे, यदि यदि नन है तो उसको हम लॉगिन नहीं करवाएंगे, यदि नन नहीं है तो हम उसको लॉगिन करवाएंगे। तो लॉगिन करवाने के लिए हमारे पास लॉगिन का एक है तो उसी का हम यूज करेंगे, लॉगिन का ही, लॉगिन का यूज करके हम उसमें लॉगिन करवा लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आते हैं, सबसे पहले हम चेक करेंगे। तो चेक करने के लिए हमारे पास एक ऑथेंटिकेट, उसको हम इंपोर्ट करते हैं। तो उसको इंपोर्ट कहाँ से करना है वो देखिए, उसके अंदर उसको इंपोर्ट कहाँ से कर रहा है, यहाँ पर से देखिए django के अंदर, कॉन्ट्रिब के अंदर, ऑथ के अंदर इंपोर्ट करना है इसको। यहीं से हम कॉपी करते हैं, वहाँ पर हम पेस्ट शिप कर देते हैं, कॉपी करते हैं। अब आइए यहाँ पे, अब उसके बाद यहाँ से आपको इंपोर्ट कर लेना है। इंपोर्ट कीजिए। ये ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन है django का, आप यहाँ से देख सकते हैं ये django का ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन है। ठीक है, यहाँ से आप पढ़ सकते हैं कि कैसे उसको लॉगिन करवाना है। तो हम इसको इंपोर्ट कर लिए। इंपोर्ट करने के बाद हम यहाँ तो ये फंक्शन बेस्ड व्यू है, हम इसको क्लास बेस्ड व्यू में यूज कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्लास बेस्ड में यूज कीजिए या तो फिर फंक्शन बेस्ड में यूज कीजिए, सिर्फ आपको यूज करना आना चाहिए। देखिए यहाँ पर ऑथेंटिकेशन है, तो इसको हम ऑथेंटिकेट है, इसको हम सबसे पहले ऑथेंटिकेट करेंगे कि जो भी वहाँ पर से user user ID and password, जो कि यूजर नेम एंड पासवर्ड डाला है वह सही सही है या नहीं है। तो यहाँ सबसे पहले हम क्या करते हैं कि एक यूजर लिखते हैं। यूजर लिख करके हम क्या करेंगे, एक ऑथेंटिकेट इसको लाते हैं और यहाँ पर लिखते हैं रिक्वेस्ट, ये क्योंकि एक पैरामीटर रिक्वेस्ट लेता है। उसके बाद देखिए क्या कहता है, यहाँ पर लिखिए आप यूजर नेम की जगह यूजर नेम, जो यूजर नेम आपका ये है, यहाँ पर जो यहाँ पर वेरिएबल बनाए हैं वो उसका देखिए, और पासवर्ड जो आपके अंदर वहाँ पर है, पासवर्ड के अंदर एक यहाँ पर लिखिए जो वेरिएबल आप वहाँ पर बनाए, मतलब पासवर्ड दीजिए, प्रॉपर पासवर्ड दीजिए। यहाँ पर ज़रूरी नहीं कि वेरिएबल ही दीजिएगा, जो पासवर्ड है आपका वहाँ से भी मैच करवा सकते हैं डायरेक्टली करके। लेकिन हम यहाँ पर एक वेरिएबल के अंदर स्टोर किए हैं तो वेरिएबल के अंदर तो हमारे पास एक यूज़र नेम है, तो यूज़र नेम लिखेंगे और यहाँ पर से करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे यूज़र नेम, ठीक है, यूज़र नेम और पासवर्ड के अंदर हम पासवर्ड यहाँ पर लिखेंगे, पासवर्ड। यदि यूज़र नेम एंड पासवर्ड है, यहाँ पर प्रिंट करते हैं, प्रिंट यूज़र। यदि वो है, यदि मतलब यूज़र मिलेगा उसको तब यह यूज़र को शो कराएगा, मतलब यह यहाँ पर कुछ दिखाएगा, अगर नहीं है तो नन दिखाएगा। तो अब यहाँ पर जाते हैं, यहाँ पर से फिर से हम लॉगिन को क्लिक करते हैं, यहाँ पर लिखते हैं एडमिन। अब इस बार हम पासवर्ड कुछ और लिख देते हैं कि ये क्लिक। अब यहाँ पर देखिए कुछ दिखाया नहीं, नहीं दिखाया। यहाँ पर क्या रेज कर रहा है, ये बस सिर्फ यहाँ पर ये फॉर्म को ऑथेंटिकेट नहीं किया, वैलिड नहीं किया, इसलिए हमें डायरेक्ट हमके हमें इस पेज पर हमें दे दिया। लेकिन आप क्या कहें, प्रॉपर यहाँ पर जब आएगा, रहेगा, एक यूजर बनेगा, तभी वह इसको दिखाएगा। देखिए आप करते हैं, इसके अंदर हम लिखते हैं एडमिन और फिर लिखते हैं admin, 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 click किए। अब यहाँ पर फिर कह रहा है कि हमें एच टी टी पी रिस्पॉन्स से वो ऑब्जेक्ट नहीं मिला, तो कोई दिक्कत नहीं, अभी हम उसको भी हम सही कर लेंगे। अभी इसको हम यहाँ पर और एडमिन एडमिन लिखे तो यहाँ पर देखिए हमें एक एडमिन, मतलब यहाँ पर कुछ ये रिटर्न किया। अब इसको हम सबसे पहले चेक करेंगे कि if user is not none, यदि नन नहीं है तो कुछ करो, मतलब कि पास कर देते हैं उसके बाद हम, नहीं तो एल्स में जाओ। अब कह दो यहाँ पर कि वह यूजर एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है, मतलब उसको रिटर्न कुछ कर दो, मतलब यही पेज को हम क्या करते हैं, यहीं से हम रिटर्न कर देते हैं, यही एच टी टी पी जो है यहाँ पर रेंडर, यहीं से को हम करवा देते हैं, इसी को हम क्या करेंगे, रिटर्न करवा देते हैं। अब यहाँ पर इसको जब मिलता है तो लॉगिन को कॉल करें, तो लॉगिन को जो इंपोर्ट यहाँ पर किए थे, तो लॉगिन को जो यहाँ से इंपोर्ट किए थे हम इसका यूज करते हैं। यह एक लेता है रिक्वेस्ट यहाँ पे, और जो यूजर आपको मिला है, जो यूजर के अंदर आया है, तो सिर्फ यहाँ पर उसको दे दीजिए, आपका लॉगिन सक्सेस हो जाएगा। ठीक है, आपका लॉगिन सक्सेस हो जाएगा। अभी आप यहाँ से आते हैं, फिर यहाँ पर लिखते हैं एडमिन, एडमिन, क्लिक किए। अब देखिए क्या किया, लॉगिन तो करवा दिया होगा, लेकिन यहाँ पे हमें क्या कर रहा है कि अच्छा इसको आप क्या करते हैं, रेंडर करवा ही लेते हैं रिटर्न यहाँ पर से। अब यहाँ से क्या करो, अगर सब कुछ सही है तो इसको रिटर्न कर दो, रेंडर, इसको हम होम पेज पर करवा लेते हैं। ठीक है, इसको हम होम पेज पर रिडायरेक्ट करवा लेते हैं। रेंडर नहीं, रिडायरेक्ट करवाएंगे, क्योंकि यही यूआरएल पर अगर रेंडर करवाते हैं तो यही यूआरएल पर चलेगा, तो रिडायरेक्ट करवाएंगे तो दूसरे पेज पर वह चला जाएगा। तो चलिए यहाँ से डायरेक्ट इसको यूआरएल कर, कर देते हैं, इसको रिडायरेक्ट करवा रहे हैं होम पेज पर। अब देखिए जैसे ही जब लॉगिन सक्सेस हो जाएगा तो यहाँ पर क्या होगा, रिडायरेक्ट हमें कर देगा होम पेज पर। तो आइए फिर से करते हैं इसको, हम फिर से करके आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे एडमिन, यहाँ पर भी लिखेंगे एडमिन, और यदि लॉगिन सक्सेस होगा तो हमें होम पेज पर रिडायरेक्ट करेगा। तो यहाँ पर जैसे ही करेंगे, यदि होम पेज आ गया तो देखिए welcome to Tech Ravishankar आ गया, ये हमें होम पेज पे ला दिया, मतलब लॉगिन सक्सेस हो गया। लेकिन लॉगिन सक्सेस हो गया और ये देना अभी भी दिख रहा है कि लॉगिन यहाँ से करो और Sign Up करो। तो हम ऐसा इसमें कर सकते हैं कि यहाँ पर लॉगिन करता है तो यहाँ पर एक लॉग आउट का बटन दिख जाए और वो जो यूजर नेम है उसका वो दिखाई दे। तो चलते हैं अपने नेव बार के अंदर, ठीक है, नेव बार के अंदर हम वो बनाए हैं तो उसको यहाँ पर दिखाते हैं। तो हमारे पास एक django टेम्पलेट के अंदर भी आप ये लिख सकते हैं। हम लोग क्या कर सकते हैं, django टेम्पलेट के अंदर एक इफ कंडीशन लगा सकते हैं। If request dot user dot is authenticated, authenticated, यदि ऑथेंटिकेटेड है, यदि ऑथेंटिकेटेड है तो क्या करो, इसको कॉपी कर लेते हैं, पेस्ट कर देते हैं, एक और बनाते हैं, ठीक है। यदि ऑथेंटिकेटेड है तो ये करो, नहीं तो एल्स में, एल्स इफ नहीं, सिर्फ एल्स करो, एल्स में उसके बाद ये दिखाओ। तो ये इसको क्या करते हैं, यहाँ पर लॉगिन ना दिखाकर यहाँ पर लिखते हैं कि जो यूजर मतलब कि लॉगिन है उसको दिखाते हैं। तो यहाँ पर लिखिएगा रिक्वेस्ट, रिक्वेस्ट डॉट यूजर लिखिएगा तो यहाँ पर जो यूजर नेम है उसका वो दिख जाएगा। और इसका यूआरएल यहाँ से हटा देते हैं, यूआरएल कुछ नहीं देते हैं, इसको हम ऐसे ही छोड़ देते हैं, ठीक है, इसको इस तरह से छोड़ देते हैं। और ये जो है यहाँ पर लॉगिन नहीं, इसका इसका नाम देते हैं लॉग आउट, लॉग आउट, और इसका यूआरएल भी हम इसे हटा देते हैं, यहाँ पर कुछ नहीं देते हैं। अगले वीडियो में देखेंगे कि हम कैसे उसको लॉग आउट करेंगे। तो यहाँ पर लॉग आउट हो गया, इसको सेव करते हैं। यदि User Login है अब दिखेगा क्या, यदि ऑथेंटिकेटेड है तो यहाँ पर ये दिखेगा। देखिए यहाँ पर एडमिन दिख रहा है क्योंकि एडमिन लॉगिन किया है तो और एडमिन लॉगिन करेगा। यदि लॉगिन नहीं रहेगा तो हम क्या करते हैं, यहाँ से सेशन को हटाते हैं। ये सेशन बना हुआ है यहाँ पर जो है रिमूव करते हैं, डन।
और फिर करते हैं। अब देखिए यहाँ से किए तो क्या हुआ, यदि वह लॉगिन है तो वहाँ पर क्या दिखेगा, यूज़र, यहाँ पर उसका यूज़र नेम और यहाँ पर लॉग आउट का बटन। यदि User Login नहीं है तो आपको उसको दिखेगा लॉगिन एंड Sign Up. यदि वह लॉगिन नहीं है तो यहाँ से कोई भी यूज़र आएगा तो आराम से कर सकता है एडमिन, एडमिन लॉगिन सक्सेस होगा तो हमें होम होम पेज पर रिडायरेक्ट कर देगा। होम पेज पर रिडायरेक्ट कर दिया। तो चलिए, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा, और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। यदि आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।